Hello friends, welcome back to my channel Fabulous Study exam platform. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल रीड कर ही लिया होगा, तो आज हम जो सीटेट में जो जूनियर में Science आती है, आज उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करेंगे। काफ़ी बच्चों की डिमांड थी, मैम Science का भी पेपर करवाइए। तो फ्रेंड्स, आज हम Science का 2019 का जो दिसंबर में पेपर हुआ था, आज उसको सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज का सेशन। तो पहला क्वेश्चन दे रखा है हमारी स्क्रीन पे, तो क्या लिखा हुआ है, पढ़ते हैं क्वेश्चन को। एक्स वह रसायन है जो हमारे आमाशय में उपस्थित है तथा भोजन के पाचन के लिए आवश्यक है। जब एक्स आधिक्य से स्थापित होता है तो यह अपाचन जैसी स्वास्थ्य समस्याएं उत्पन्न करता है। वाई वह रसायन है जिसका उपयोग किसी परिस्थिति में उपचार के लिए किया जाता है। तो एक्स और वाई क्या है, तो हमको बताना है क्या है एक्स वाई। तो एक्स जो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा वाई सोडियम कार्बोनेट है, या एक्स मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या वाई हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, या एक्स हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा वाई मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, या फोर्थ दे रखा है एक्स मिल्क ऑफ मैग्नीशिया तथा वाई एस्कॉर्बिक अम्ल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। जो एक्स है वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है जो अपाचन, अपाचन जैसी स्वास्थ्य समस्याएं उत्पन्न होती है उसको दूर करता है। जो वाई क्या होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जो उपचार के लिए इसका यूज़ किया जाता है ऐसी परिस्थिति में। तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो हमें बताना है कौन सा सही नहीं है। पाचन एक रासायनिक परिवर्तन है, प्रकाश संश्लेषण में एक रासायनिक परिवर्तन है, शोषण एक रासायनिक परिवर्तन है, क्रिस्टलीकरण एक रासायनिक परिवर्तन है। तो कौन सा सही नहीं है? तो आंसर हो जाएगा पाचन है, जो कि आपको पता ही है पाचन में जो हमारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ये सब होती है तो ये रासायनिक क्रिया होती है। प्रकाश संश्लेषण वाला भी ये रासायनिक क्रिया होती है। शोषण भी हमारी एक रासायनिक परिवर्तन, जबकि जो क्रिस्टलीकरण है वो रासायनिक नहीं भौतिक परिवर्तन होता है। तो फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, जो नहीं है फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिखा हुआ which of the following represent an ascending order as per the size of particle, मतलब कणों के साइज और आकार के अनुसार कौन सा आरोही क्रम में निरूपित करता है। पहला ऑप्शन चट्टान, मृत्तिका, रेत, बजरी, गाद, या दूसरा दे रखा मृत्तिका, गाद, रेत, बजरी, चट्टान, या गाद, मृत्तिका, बजरी, चट्टान, या चट्टान, बजरी, गेत, रेत, गाद, मृत्तिका। आंसर कीजिए क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
असेंडिंग ऑर्डर में बताना है। तो असेंडिंग ऑर्डर में जो कणों का साइज हो जाएगा, पहले मृत्तिका मतलब क्ले, फिर गाद, फिर रेत, बजरी और चट्टान। तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे लिखा हुआ है अगला क्वेश्चन, मछली मतलब मत्स्य में क्लोम जो गिल होते हैं उसका क्या कार्य होता है? वायु से ऑक्सीजन ग्रहण करना या जल में उपस्थित पोषकों को अवशोषित करना या जल में उपस्थित विलेय घुलनशील ऑक्सीजन अवशोषित करना या जल में अपशिष्टों को उत्सर्जित करना। तो क्या इसका आंसर हो जाएगा? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा जल में उपस्थित विलेय जो घुलनशील ऑक्सीजन को अवशोषित करना जो गिल का कार्य हो जाएगा। इसका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यदि संयोजक तार नहीं है तो विद्युत परिपथ को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है? किसका? ए पेपर स्ट्रिप मतलब कि कागज की पट्टिका, रबर बेल्ट, रबड़ की पेटी या वुडन स्टिक, लकड़ी की छड़ या ब्लेड। तो किसका उपयोग किया जाता है यदि संयोजक तार नहीं है विद्युत परिपथ को पूरा करने के लिए? तो हम ब्लेड का यूज़ करते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे एक क्वेश्चन दे रखा है, मंजुला समतल दर्पण में अपने प्रतिबिंब का प्रेक्षण कर रही है, उसकी दर्पण से दूरी पाँच सेंटीमीटर है, वह दर्पण की ओर एक मीटर चलती है। अब उसकी दूरी जो दर्पण से प्रतिबिंब के बीच की दूरी है, तो हमें दूरी बतानी है। तो क्या लिखा, जो समतल दर्पण है, ये मान लिया समतल दर्पण है कोई, ठीक है, एक सेकेंड, तो ये मान लिया कोई समतल दर्पण है, तो उसमें क्या बोला गया, जो प्रतिबिंब की जो दर्पण से दूरी पाँच सेंटीमीटर इधर हुई तो समतल दर्पण में इधर भी पाँच सेंटीमीटर होगी, तो दोनों तरफ पाँच सेंटीमीटर हो गई। तो दर्पण से वो एक सेंटीमीटर चल, एक मीटर चलती है, तो यहाँ से भी एक मीटर चली, एक मीटर चली, तो कितनी हो जाएगी, चार चार हो जाएगी। तो दर्पण से बने प्रतिबिंब के बीच की दूरी कितनी होगी, चार इधर होगी, चार इधर होगी, तो टोटल कितनी हो जाएगी, आठ मीटर हो जाएगी। तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आठ मीटर। तो कितनी हो जाएगी, आठ मीटर। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दे रखा है सिक्सटी नाइन, यदि लोलक तीन सेकंड में तीस दोलन करता है तो नीचे दिए गए कथनों में कौन सा सही कथन है? आवर्तकाल दस सेकंड या आवृत्ति तीन हर्ट्ज होगी, या आवर्तकाल जीरो पॉइंट वन सेकंड था आवृत्ति दस सेकंड होगी, या आवर्तकाल दस सेकंड या तीन हर्ट्ज, या, या दे रखा है इसका आवर्तकाल जीरो पॉइंट थ्री सेकंड तथा आवृत्ति जीरो पॉइंट तीन हर्ट्ज होगी। तो क्या इसका आंसर हो जाएगा? तो जो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा फॉर्मूला, तो हमें इसमें निकालना आवर्तकाल। तो आवर्तकाल क्या हो जाएगा, टाइम अपॉन दोलन की संख्या। तो टाइम कितना दे रखा है, टाइम हमारा दे रखा है इसमें तीन सेकंड और दोलन।
तो वन अपॉन टेन हो जाएगा, मतलब zero point one hertz one second हो जाएगा। तो आवर्त काल कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन सेकेंड हो जाएगा। और फिर आवृत्ति मतलब फ्रिक्वेंसी निकालनी है तो फ्रिक्वेंसी बराबर क्या होता है, वन अपॉन टी हो जाता है। तो वन अपॉन टी, तो टी कितना आया था जीरो पॉइंट वन, तो वन बटे जीरो पॉइंट वन बराबर कितना हो जाएगा, पॉइंट अठारह, तो दस हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा दस हर्ट्ज, तो फ्रिक्वेंसी दस हर्ट्ज। तो किसमें दे रखा है, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका आवर्तकाल जीरो पॉइंट वन सेकेंड तथा आवृत्ति दस हर्ट्ज है, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दे रखा है गलत कथन बताना, मतलब जो कौन सा गलत है। बॉल बेरिंग का उपयोग मशीनों के भागों के बीच घर्षण में वृद्धि करने के लिए किया जाता है, या फिर पृथ्वी पर संपर्क में रखे दो पृष्ठों के बीच घर्षण कभी भी समाप्त नहीं किया जा सकता, या लोटनिंग घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है, या किसी तरह गति में करते करते किसी पिंड पर घर्षण पर उसकी आकृति पर निर्भर करता है। तो क्या इसका राइट हो जाएगा, जो गलत ऑप्शन है वो बताना है। तो इसका पहला ही आप देखिए, जो बॉल बेरिंग होती है वो घर्षण की वृद्धि करने में नहीं, जो घर्षण होता है उसको कम करने के लिए यूज़ किया जाता है, जो कि इसमें गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन ही सही है, गलत पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य बताना है। आयरन जिंक सल्फेट विलयन से जिंक को स्थापित कर सकता है, या जिंक कॉपर सल्फेट विलयन से कॉपर को विस्थापित कर सकता है, या कॉपर आयरन सल्फेट विलयन से आयरन को विस्थापित कर सकता है। तो क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जिंक कॉपर सल्फेट विलयन से कॉपर को विस्थापित कर सकता है। तो केवल बी ऑप्शन सही हो जाएगा, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से सही कथन बताना है। तो कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है हमें उनमें से बताना है। डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग उबलते द्रवों का ताप मापने के लिए किया जाता है, या सेकंड ऑप्शन है कमरे का तापमान मापने के लिए थर्मामीटर का जो परिसर होता है, मतलब जो रेंज होती है वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 100 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच, या प्रयोगशाला थर्मामीटर का जो परिसर होता है वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड से 42 डिग्री सेंटीग्रेड, या प्रयोगशाला थर्मामीटर का परिसर डॉक्टरी थर्मामीटर से अधिक होता है। तो कौन सा जो इसमें करेक्ट है स्टेटमेंट आपको बताना है। तो फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रयोगशाला थर्मामीटर थर्मामीटर का जो परिसर होता है वो डॉक्टरी थर्मामीटर से अधिक होता है, कितने 10 से 110 सेंटीग्रेड तक होता है। तो क्या हो जाएगा इसका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लिखा हुआ निम्नलिखित में से गलत कथन बताइए। पृथ्वी अपने अक्ष पर गति जो है वो आवृत गति है, या प्रकाश की गति सरल रेखीय गति है, सितार की कशित तार की गति दोलन गति है, सभी आवर्ती गतियां वर्तुल वृत्ताकार गति होती है। तो आंसर कीजिए क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर।
तो सभी जो आवर्त गतियाँ हैं वो वर्तुल गतियाँ होती हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि ये गलत है ऑप्शन, गलत पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंबों के समीप नीचे दिए गए कथन कौन सा कथन सही है? तो हमें बताना जो समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है उसमें जो स्टेटमेंट दे रखे कौन सा सही होगा। जो प्लेन मिरर में प्रतिबिंब सीधा बनता है या फिर वास्तविक बनता है या पार्श्व परिवर्तित होता है या प्रतिबिंब का साइज बिंब के साइज के बराबर होता है। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही हो जाएगा, आंसर कीजिए। तो जो समतल दर्पण होता है जो उसका जो प्रतिबिंब होता है वो सीधा बनता है, ये भी सही हो जाएगा ऑप्शन। प्रतिबिंब वास्तविक होता है, नहीं, प्रतिबिंब वास्तविक नहीं बनता है, प्रतिबिंब इमेजिनरी मतलब काल्पनिक बनता है। पार्श्व परिवर्तित होता है, साइज बिंब के साइज का बराबर होता है, तो ये भी सही हो जाएगा। तो कौन सा जाएगा, ए सी डी, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, बी इनकरेक्ट हो जाएगा, वास्तविक नहीं जो होता है काल्पनिक बनता है। आगे अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से क्या विज्ञान की प्रकृति के संदर्भ में सही नहीं है? नॉट नहीं है, उससे पहले आप उसको अंडरलाइन जरूर कर लीजिएगा करिए। तो कौन सा बताना, which of the following is not true with respect to the nature of science. तो ये काफ़ी बार आया क्वेश्चन। विज्ञान सीखने का अंतावश्यक क्षेत्र है, विज्ञान हमेशा अस्थायी है, विज्ञान संदेहवाद को बढ़ावा देता है या विज्ञान तथ्यों के समुच्चय के समतुल्य है। तो आंसर कीजिए क्या हो जाएगा इसका करेक्ट। तो विज्ञान जो तथ्यों के समुच्चय का समतुल्य है ये इनकरेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन पूछा गया कौन सा गलत है, तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे लिखा हुआ अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार अच्छी विज्ञान शिक्षा होनी चाहिए। तो science education should be the NCF 2005 के अकॉर्डिंग। तो विज्ञान शिक्षक के प्रति निष्ठ मतलब ट्रू होनी चाहिए, आप ट्रू टू द चाइल्ड मतलब बच्चे के प्रति निष्ठ होनी चाहिए, या true to the environment of the school विद्यालय या वातावरण के प्रति, या true to the classroom culture या कक्षा का संस्कृति के प्रति। आंसर कीजिए क्या हो जाएगा इसका साइट। तो जो हमारी एनसीएफ 2005 है वो good science education should be किसके होनी चाहिए, तो ट्रू टू द चाइल्ड मतलब बच्चे के प्रति निष्ठ होनी चाहिए। तो सेकंड ऑप्शन सही है। आगे आगे दे रखा है, एक अच्छी विज्ञान शिक्षा पाठ्यचर्या की निम्नलिखित में से कौन सी वैधता की संतुष्टि क्रियाकलाप और प्रयोग द्वारा होती है? संज्ञात्मक, ऐतिहासिक, पर्यावरण संबंधी या प्रक्रियात्मक। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा प्रक्रियात्मक। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लिखा हुआ अनु जो कक्षा आठ के बच्चों को शैक्षिक भ्रमण के लिए लेकर जाती है, इस क्रियाकलाप के लिए निम्नलिखित में से क्या सबसे उपयुक्त उद्देश्य हो सकता है? पहला दे रखा है बच्चों के मध्य अंतःक्रिया को प्रेरित करता है, या ठोस अनुभवों के द्वारा प्रक्रिया कौशलों को बढ़ावा देता है, या बच्चों के अवलोकन कौशलों को बढ़ाता है, या शिक्षक और कक्षा की एक लय को तोड़ तोड़ता है। तो इसका जो हो जाएगा कौन सा उद्देश्य हो जाएगा?
तो आंसर जो हो जाएगा मध्य अंतःक्रिया को प्रेरित करता है, ये भी सही हो जाएगा। ठोस अनुभवों के द्वारा प्रक्रिया कौशलों को बढ़ावा देता है तो ये गलत हो जाएगा। बच्चों के अवलोकन कौशल को भी बढ़ावा देता है, शिक्षक और कक्षा की लय को तोड़ता है, ये भी तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ए सी डी। तो ए सी डी कौन सा ऑप्शन है? थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में जरूर शेयर करिए फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से क्या उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षा का उद्देश्य नहीं होना चाहिए? तो कौन सा मोटिव नहीं होना चाहिए? बच्चों की प्राकृतिक जिज्ञासा का पोषण करना, या जीवन के प्रति झुकाव और सहभागिता के मूल्यों का विकास करना, या वैज्ञानिक स्वभाव का विकास करना, या अवधारणाओं की पाठ्य पुस्तकीय परीक्षाओं पे परिभाषाओं पे बल देना। तो आप आंसर समझ ही गए होंगे कौन सा उद्देश्य नहीं होगा कि अवधारणाओं की पाठ्य पुस्तकीय परिभाषाओं पे बल देना, ये हमारा उद्देश्य नहीं होगा। तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से क्या बच्चों के समालोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा दे सकता है? बच्चों से कक्षा में विज्ञान की पाठ्यपुस्तक पढ़ने के लिए कहना, या बच्चों को पाठ्यपुस्तक के अंत में अंत में दिए गए अधिगम विस्तार को पढ़ने के लिए कहना, या बच्चों को समूह में आपस में चर्चा उसके उपरांत बड़े समूह में साझा करने को कहना, या शिक्षक के द्वारा प्रयोग का प्रदर्शन। तो उसका सही हो जाएगा ऑप्शन थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षक जो है कक्षा का आरंभ एक दिए गए भोजन के नमूने में मंड का रासायनिक परीक्षण का परीक्षण का प्रदर्शन करके करता है। उपयुक्त कथन में रेखांकित शब्द से संबंधित संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। तो प्रदर्शन, सृजन करना, विश्लेषण करना, अनुप्रयोग करना या बोध करना। तो क्या कर रहा है वो? बोध करना। तो उसका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि बच्चों के सक्रिय अधिगम का प्रावधान नहीं करेगी? तो मतलब कौन सी जो लर्निंग होगी वो एक्टिव नहीं होगी? विज्ञान क्लब की स्थापना, क्षेत्र भ्रमण का आयोजन, विज्ञान का कोना बनाना, कक्षा में व्याख्यान सुनाना। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा कक्षा में व्याख्यान सुनाना। इसमें जो होगा बच्चा जो होगा वो एक्टिव नहीं होगा, क्योंकि टीचर दे रहा बच्चा तो एक्टिव नहीं होगा ना, बच्चा तो पॉजिटिव होगा। तो फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दे रखा है, विज्ञान में निम्नलिखित में से किसके द्वारा सीखने में कमी का पता लगाया जा सकता है? तो कौन सा है जो सीखने की जो गैप बता सकता है, जो लर्निंग गैप्स होती है उसके बारे में? अवधारणा मानचित्र, वर्णन अभिलेख, पोर्टफोलियो, सत्र अंत उपलब्धि परीक्षण। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा जो अवधारणा मानचित्र होगी उसके द्वारा भी हमें पता चलेगा, वर्णन के द्वारा भी और पोर्टफोलियो के द्वारा तो उसका पूरा बच्चे का पूरा डाटा पता चलेगा। सत्र अंत जो उपलब्धि परीक्षण होगा इसके द्वारा नहीं पता चलेगा। तो किसके द्वारा सीखने की कमी का पता लगाया सकता है? तो ए बी सी, तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 86 दे रखा है, निम्नलिखित में कौन सा साधन अवलोकन आधारित है? मतलब कौन सी जो following tools is based on the technique of observation, मतलब अवलोकन के बारे में। तो मौखिक परीक्षण, लिखित परीक्षण, कागज पेंसिल परीक्षण या वर्णन अभिलेख। तो आप आंसर समझ ही गए होंगे क्या हो जाएगा इसका, वर्णन अभिलेख। बहुत इजी क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं।
नीचे दिए गए कथनों में कौन सा कथन सही है हमें बताना पश्मीना शॉल के बारे में। ये जो शॉल है बकरी के बालों से बनता है। अंगोरा एक प्रकार की ऊन है जो खरगोश से प्राप्त होती है। ऊँट की ऊन कॉर्पेट बनाने में उपयोग होती है। पश्मीना ऊन जो खरगोश से प्राप्त होती है। तो आंसर कीजिए क्या हो जाएगा? तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी सही हो जाएगा। पश्मीना शॉल बकरी के बालों से, अंगोरा एक प्रकार की ऊन है जो खरगोश से प्राप्त होती है। तो ए और बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नीचे दिए गए लक्षणों के आधार पर जंतु को पहचानिए। तो कौन सा जंतु इनमें ये सब चीज़ें पाई जाती है? लंबा मेरुदंड, बहुत सी मांसपेशियां, मैनी मसल्स, आगे को धकेलने के लिए शरीर अनेक वलयों में मुड़ा। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा सर्प। जो सांप होगा उसकी जो उसमें मेरुदंड भी पाया जाता है, मसल्स भी बहुत पाई जाती हैं, और जो उनका जो शरीर होता है, जो बॉडी कर्व्स होती है वो मतलब लूप करती रहती है। तो उसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। 89 क्वेश्चन दे रखा है, नीचे दिए गए कथन कौन सा सही नहीं है? सभी धमनियां ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को ले जाती है या सभी धमनियां ऑक्सीजन को हृदय के अन्य भागों में ले जाती है? धमनियों की भित्तियां मोटी होती है या धमनियों की जो भित्तियां होती है प्रस्तास्त होती है? तो क्या हो जाएगी? तो उसका जो हम जाएंगे इसके करेक्ट आंसर सभी धमनियां ऑक्सीजन समृद्ध रक्त ले जाती है, ये हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला दे रखा है, निम्नलिखित में कौन मिलानों को सही क्रम में निरूपित करता है? एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल। तो जो एसिटिक अम्ल होता है वो क्या हो जाएगा? सिरका हो जाएगा। और लैक्टिक अम्ल हो जाएगा दही, दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल पालक में और एस्कॉर्बिक अम्ल नींबू वंश फल में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा third option, A four, B one और सी सेकेंड, डी थर्ड। तो फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो? ये हम लोग 2019 का पेपर सॉल्व किया दिसंबर का, तो आगे के भी पेपर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा और कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। वीडियो कैसा लगा हो आप ये भी बताइएगा। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो और जो भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, thank you friends.